नीलाचल निवासाय नित्याय परमात्मने बलभद्र सुभद्राभ्याम जगन्नाथाय ते नमः। प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के स्टूडियो में आपका पुनः आज स्वागत है। मैं डॉक्टर चंदन कुमार मिश्र, सहायक आचार्य वेद विभाग, श्री जगन्नाथ संस्कृत विश्वविद्यालय, पुरी, उड़ीसा से। आज हम पुनः उच्चतर माध्यमिक कक्षा के वेदाध्ययनम पाठ्यक्रम के अंतर्गत पुस्तक क्रमांक दो के पाठ क्रमांक अष्टादश अठारह जो पुरुष सूक्तम के नाम से है, उसके भाग तीन का अध्ययन करेंगे। इस अध्ययन में हम पुरुष सूक्त के ग्यारहवें मंत्र से अग्रिम मंत्र तक अध्ययन करेंगे, जिसमें ग्यारहवां मंत्र इस प्रकार है। संहिता पाठ आप ध्यान से सुने। हरि ओम यत्पुरुषं यदधुः कतिधा व्यकल्पयन् मुखं किमस्यासीत् किं बाहू किमूरुपादा उच्येते। ऐसा मूल संहिता पाठ किया जाता है। पाठांतर भी इसका अन्य वेद शाखाओं में उपलब्ध है। यथा यत्पुरुषं यदधुः कतिधा व्यकल्पयन् मुखं किमस्य का बाहू का ऊरूपादा उच्येते। तो इस प्रकार के मूल संहिता पाठ उपलब्ध होते हैं। अब इस मंत्र का पदपाठ हम देखते हैं। यत पुरुषं वि अदधुः कतिधा वि अकल्पयन् मुखं किम अस्य को बाहु इति को ऊरु इति पादौ उच्येते इति उच्येते। यह पदपाठ हुआ। इस मंत्र के सरलार्थ को हम विचार करते हैं। मंत्र में कहा गया है, देवाः पुरुषं विविध भागेन विविध रूपेण च विभक्तवन्तः। जो जिन देवताओं ने सृष्टि क्रम में मानस यज्ञ के द्वारा विरा सृष्टि प्रक्रिया को अग्रिम अग्रसर करने के लिए विराट पुरुष को उत्पन्न किए थे, वे देवतागण उस परब्रह्म विराट पुरुष को अनेक भागों में विभक्त किए। तस्य पुरुषस्य किं मुखम, कौ तस्य बाहु, कौ तस्य ऊरु, कौ च तस्य पादौ इति अत्र प्रश्नः।
प्रश्न आता है इस मंत्र में कि देवताओं ने यज्ञ के, मानस यज्ञ के द्वारा जिस विराट पुरुष को अनेक भागों में विभक्त करके उत्पन्न किया, उस विराट पुरुष के मुख किस प्रकार थी और उनके बाहु क्या थे, उनके ऊरु जंघा को कहते हैं, उनके जंघा के स्वरूप में थे, उनके पाद क्या थे, इन इन प्रकार की इसमें प्रश्न किया गया है। प्रश्नोत्तर के क्रम में यहाँ अग्रिम मंत्र प्रस्तुत है। ओम ब्राह्मणोऽस्य मुखमासीद् बाहूराजन्यः कृतः ऊरू तदस्य यद्वैश्यः पद्भ्यां शूद्रो अजायत। पूर्व मंत्र में जो प्रश्न किया गया था, उस प्रश्न के उत्तर स्वरूप यह मंत्र पाठ आता है। मूल मंत्र आपने सुना, अब मूल मंत्र का पद पाठ आप सुने। ब्राह्मणः अस्य मुखम आसीत् बाहु इति राजन्यः कृतः ऊरु इति तत् अस्य यत् वैश्यः पद्भ्यां शूद्रः अजायत। इस मंत्र का सरलार्थ इस प्रकार है। ब्राह्मणः अस्य मुखम आसीत, अर्थात मुखात उत्पन्नः। जो हमारे भारतीय संस्कृति में जिन चार चार वर्णों का वर्णन किया गया है, जो ब्रह्म, क्षत्र, विट, शूद्र इस क्रम से आते हैं, जो भगवान श्री कृष्ण ने भी गीता में जिसका वर्णन किया, चातुर्वर्ण्यम मया सृष्टम गुणकर्म विभागशः। तो उन्हीं चारों वर्णों की सृष्टि के विषय में यह मंत्र कहता है। मंत्र में कहा गया है कि अस्य विराट पुरुषस्य मुखम ब्राह्मणः आसीत्। यह जो विराट पुरुष स्वरूप प्रथमाविर्भूत हुए, उनके मुख से विप्रवर्ण की सृष्टि हुई। पुनः क्षत्रियः अस्य हस्तः आसीत्, अर्थात यह विराट पुरुष का हस्त स्वरूप क्षत्रिय वर्ण रहा, अर्थात हस्ताभ्याम क्षत्रियः उत्पन्नः, इनके हाथों से क्षत्रियों वर्णों का उत्पत्ति हुआ। पुनः कहते हैं वैश्यः अस्य ऊरुः आसीत्। ऊरु कहते हैं जंघा भाग को, उदर से लेकर के जंघा भाग के स्थान का नाम ऊरु है। तो विराट पुरुष के इन स्थानों में उरु नामक स्थानों में वैश्य वर्ण का स्थान रहा, अर्थात ऊरुभ्याम उत्पन्नः अयम वैश्य वर्णः। पुनः उक्तं यत् शूद्रः अस्य पादः आसीत्, अर्थात पादाभ्याम उत्पन्नः अयं वर्णः। विराट पुरुष के पाद जो है वो अंतिम वर्ण है, जो चतुर्थ वर्ण है, वह संज्ञक है।
इसका सामान्य अर्थ है ये है कि वह परब्रह्म विराट स्वरूप जो प्रजापति हिरण्यगर्भ हैं, उनका प्रारंभिक जो ऊर्ध्व भाग है, मुख भाग है, वह विप्रवर्णीय भाग है। प्रवचन इत्यादि, ज्ञान इत्यादि, बुद्धि का कोश, यह सब मुख का, मुख की शोभा होती है। तो विराट परब्रह्म स्वरूप के मुखरूपी विप्रवर्ण को कहा गया है और क्षत्रिय वर्ण को उनके बाहु के समान कहा गया है। अर्थात बाहु का कार्य होता है प्रजाओं का पालन करना, अपनी भुजाओं से प्रजाओं के रक्षण हेतु शत्रुओं का संहार करना। अतएव क्षत्रिय की संज्ञा दी गई है उनके हाथों को। क्षत्रिय वर्ण का भी यह धर्म है कि वह राजकर्म करते हुए अपने प्रजाओं का सम्यक प्रकार से संरक्षण करे, शत्रुओं को संहार करता हुआ प्रजाओं का पालन करे। पुनः वैश्यस्य उरुः आसीत ऐसा कहा गया। वैश्य वर्ण का कर्म है, विविध ग्रंथों में बताया गया है, कृषि कर्म, वाणिज्य कर्म, यह सब जो है वैश्य वर्णों का कर्म है। तो कृषि इत्यादि के द्वारा समाज की उदर पूर्ति का कर्तव्य वैश्य वर्णों के लिए है। भगवान विराट पुरुष के उदर से लेकर के जंघा तक के भाग को वैश्य कहा गया है, जो जिसमें उदर समाहित है। अतएव यह वैश्य वर्णों का कर्तव्य है कि वह समाज के सभी वर्णों का उदर पूर्ति अपने द्वारा कृषि कर्म से उत्पन्न अन्नादि के द्वारा करता रहे और वाणिज्य के द्वारा समाज का परिपालन पोषण करता रहे। अतएव भगवान विराट पुरुष के उरु स्थल को वैश्य वर्ण की संज्ञा दी गई है। अतः पुनः कहा, पद्भ्याम शूद्र अजायत। ब्रह्म विराट पुरुष परब्रह्म परमेश्वर के पाद को शूद्र की संज्ञा दी गई है। इसका अर्थ यह कतई नहीं है कि भगवान के क्या कहते हैं, पादों से शूद्र की उत्पत्ति हुई अथवा शूद्र इत्यादि अस्पृश्य हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा कोई अर्थ नहीं है। भगवान परब्रह्म विराट पुरुष के चरणवत कमलों में शूद्र का स्थान है। हम यह समझ सकते हैं कि हमें हमारी भारतीय संस्कृति में प्रणाम करने की जो परंपरा है वो चरणों में ही की जाती है, सेवा करने की जो परंपरा है वो चरणों की ही अधिकतर की जाती है। और जितने भी कठिन कार्य हैं, गंतव्य आगंतव्य हैं, उनका अनेक क्लिष्ट से क्लिष्ट स्थानों पर पादों से चल के जाया जाता है। तो समाज के ऐसे कठिन कार्यों की जिम्मेदारी, उन कठिन कार्यों का दायित्व विराट पुरुष के पाद रूपी शूद्र वर्ण को दिया गया है। अतः यह मंत्र का सरलार्थ हुआ। अग्रिम मंत्र की ओर हम चलते हैं। अग्रिम मंत्र में कहा गया, चंद्रमा मनसो जातश्चक्षो सूर्यो अजायत, मुखादिन्द्रश्चाग्निश्च प्राणाद्वायुरजायत।
ऐसा मूल मंत्र पाठ आता है। इसका पदपाठ है, चंद्रमा मनसः जातः चक्षोः सूर्यः अजायत मुखात् इंद्रः च अग्निः च प्राणात् वायुः अजायत। अर्थात तस्यैव पुरुषस्य मनसः चंद्रमा उत्पन्नः। उसी परब्रह्म विराट पुरुष के मन इंद्रिय से चंद्रमा की उत्पत्ति हुई। पुनः नेत्रात् सूर्यः उत्पन्नः, विराट पुरुष के नेत्रों से सूर्य की उत्पत्ति हुई और मुखात् इंद्रः अग्निश्च उत्पन्नौ। विराट पुरुष परब्रह्म हिरण्यगर्भ के श्रीमुखों से, उनके श्रीमुख से इंद्र और अग्नि उत्पन्न हुए। प्राणेभ्यः वायु उत्पन्नः, उनके प्राण तत्वों से, विराट पुरुष के प्राण तत्वों से वायु उत्पन्न हुआ। अतएव वायु का एक पुनः नाम प्राणवायु भी है। अग्रिम मंत्र की ओर हम चलते हैं। अग्रिम मंत्र है नाभ्यासीदन्तरिक्षं शीर्ष्णोद्यौः समवर्तत पद्भ्यां भूमिर्दिशश्रोत्रात् तथा लोकाम् अकल्पयन्। यह मूल मंत्र है। इसका पदपाठ नाभ्या आसीत अंतरिक्षं शीर्ष्णः द्यौः सम अवर्तत पद्भ्यां भूमिः दिशः श्रोत्रात् तथा लोकान अकल्पयन्। यह पदपाठ हुआ। इस मंत्र में बताया गया है कि पुरुषस्य नाभिमंडलात् अंतरिक्षम उत्पन्नम। यह अंतरिक्ष लोक की उत्पत्ति विराट पुरुष परब्रह्म हिरण्यगर्भ के नाभिमंडल से हुई है। शिरसः द्युलोकः, जिस प्रकार नाभि से अंतरिक्ष की उत्पत्ति हुई, उसी प्रकार उसी परब्रह्म विराट पुरुष के शिर भाग से द्युलोक की उत्पत्ति हुई। द्युलोक का एक नाम स्वर्गलोक भी है। पुनः कहते हैं पा पद्भ्याम भूमि ही पादात भूमि ही, उनके पादों से, उनके पैर से भूमि की उत्पत्ति हुई। और कर्णाच्च दिशा उत्पन्नाः, उनके कर्णेन्द्रिय से, श्रोत्रेंद्रिय से सभी दिशाओं की उत्पत्ति हुई। तथा लोकान अकल्पयन, और इसी क्रम से उस विराट परब्रह्म पुरुष ने, जिसका नाम प्रजापति है, जिसे हिरण्यगर्भ भी कहा जाता, उस हिरण्यगर्भ ने संपूर्ण लोकों की सृष्टि इसी क्रम से अग्रसर की। अग्रिम मंत्र है सप्तास्यासन् परिधयस्त्रिः सप्त समिधः कृताः देवा यद्यज्ञन्तन्वाना अबध्नन् पुरुषं पशुम्। यह मूल मंत्र है। इस मंत्र का पाठ, पदपाठ इस प्रकार है। सप्त अस्य आसन परिधयः त्रिः सप्त समिधः कृताः देवाः यत् यज्ञं तन्वानाः अबध्नन् पुरुषं पशुम।
यह मंत्र कहता है कि यदा देवाः मानसयज्ञं विस्तारयन्तः, जब देवताओं के द्वारा उस प्रजापति परब्रह्म स्वरूप मानस यज्ञ का विस्तार किया जा रहा था, तदा विराट पुरुषमेव पशुत्वेन बद्धवन्तः भावितवन्तः, तस्य यज्ञस्य सप्त परिधयः एकविंशतिः समिधः च कल्पिताः। जब देवताओं ने उस मानस यज्ञ को विस्तार किया तो विराट पुरुष स्वयं ही पशुत्वेन भावितवन्तः, उस विराट पुरुष परब्रह्म को ही पशु के समान, पशु सृष्टि के समान विचार करते हुए उस यज्ञ प्रक्रिया को अग्रसर किया और तस्य यज्ञस्य सप्त परिधयः, उस यज्ञ के सात परिधियाँ थी जो वैदिक छंद के नाम से गायत्री आदि सप्त छंदांसी अत्र लिखितमस्ति। गायत्री, उष्णिक, अनुष्टुप, बृहति, पंक्ति, त्रिष्टुप, जगति, ये वैदिक सप्त छंद हैं। ये सप्त छंद ही उस यज्ञ की परिधियाँ थी और एकविंशति ही समिधश्च कल्पिताः। उन्होंने देवताओं ने उस मानस यज्ञ की पूर्ति हेतु 21 समिधाओं का 21 समिधाओं की कल्पना की। इसमें मंत्र में आया है त्रिसप्त समिधः। त्रिसप्त अर्थात तीन गुणे सात, तो इस प्रकार एकविंशति इक्कीस संख्या होती है। सप्त त्रिसप्त समिधा, इक्कीस समिधाओं की कल्पना देवताओं ने उस यज्ञ के विस्तार हेतु किया था। अग्रिम मंत्र है यज्ञेन यज्ञमयजन्त देवास्तानि धर्माणि प्रथमान्यासन् ते हनाकं महिमानः सचन्त यत्र पूर्वे साध्याः सन्ति देवाः। यह मूल मंत्र है। इस मंत्र का पदपाठ इस प्रकार है। यज्ञेन यज्ञम अयजन्त देवाः तानि धर्माणि प्रथमानि आसन् ते ह नाकं महिमानः सचन्ते यत्र पूर्वे साध्याः सन्ति देवाः। इस मंत्र में कहा गया कि देवाः मानसेन यज्ञेन यज्ञस्वरूपं प्रजापतिं पूजितवन्तः। मंत्र में आया है यज्ञेन यज्ञम अयजन्त देवाः। देवताओं ने उस मानस यज्ञ के द्वारा उसी परब्रह्म प्रजापति की आराधना किया, यज्ञ प्रक्रिया के द्वारा उसी विराट पुरुष की पूजा देवताओं ने की। तानि धर्माणि प्रथमान्यासन, अर्थात तानि प्रथितानि मुख्यानि जगद्रूप विकाराणां धारकाणि अभूवन्। वे ही उनकी उपासनाएं, वे उनकी देवताओं की वे ही पूजा प्रक्रिया समस्त जगत रूप विकारों को धारण करने के लिए मुख्य रूप से विराट परब्रह्म के रूप में अवतरित हुए। उन देवताओं की पूजा से ही विराट परब्रह्म स्वरूप का उत्पत्ति हुआ। स एव सर्वप्रथमः धर्मः, समेषां प्राणिनां कृते स एव यज्ञः प्रथमः धर्मः। अत एव सभी जीवितों, सभी जीवियों, जीवों के लिए, सभी प्राणिधारियों के लिए उन देवताओं के द्वारा किया गया मानस रूप यज्ञ ही सर्वप्रथम धर्म है। ते मानस यज्ञानुष्ठातारः निश्चयेन उपासकाः दिव्यं स्वर्गं प्राप्नुवन्ति। वे देवतागण जिन्होंने मानस यज्ञ को किया और उन मानस यज्ञ की परंपरा को जो निर्वहन करते हैं, वे निश्चित रूप से उस परब्रह्म के उपासक दिव्य स्वर्ग में प्राप्त होते हैं, अत्यंत महनीय स्वर्ग में स्थान प्राप्त करते हैं। यत्र प्राचीनाः सिद्धिं प्राप्तवन्तः देवाः सन्ति, जहाँ प्राचीन देवतागण सिद्धि प्राप्त करके महनीयता को, महनीयता का सुख स्वर्ग में भोग रहे हैं, वैसे ही महान स्वर्ग में परब्रह्म के उपासक सभी प्राप्त होते हैं। इस प्रकार पुरुष सूक्त की चर्चा पूर्ण हुई। धन्यवाद।